Hello friends, welcome back to HEALTH MITRA. एक और वीडियो के साथ मैं PRANKUR GARG आप सबका स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में आपसे शेयर करूंगा कॉमन एरर्स जो कि आ सकती हैं Dr.MOREPEN BP-14 blood pressure machine में और उसको हम लोग कैसे दूर कर सकते हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। HEALTH MITRA पे नए आए हैं तो जल्दी से अपने HEALTH MITRA को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे कंटेंट मैं बनाता रहता हूं और इस तरीके के कंटेंट आपको सिर्फ HEALTH MITRA पे ही मिलेंगे। साथ ही लाइक करके comment करके बताइए ये कंटेंट आपको कैसा लगा। शुरू करते हैं आज के वीडियो से common errors and how to remove those errors in Dr.MOREPEN BP-14 BP machine. Dr.MOREPEN की BP-14 की unboxing मैं लास्ट वीडियो में कर चुका हूं फ्रेंड्स। उसका डिटेल रिव्यू और unboxing ऑलरेडी अवेलेबल है और उसका डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दे रखा है आपको, जब चाहें आप उस वीडियो को देख सकते हैं, जिससे Dr.MOREPEN की BP-14 BP machine के बारे में आपको कंप्लीट नॉलेज मिल सके। शुरू करते हैं आज के वीडियो से। तो जो दो प्रकार की एरर्स फ्रेंड्स आती हैं, वो एक तो आती है आपकी मैनुअल एरर और एक आती है आपकी टेक्निकल एरर। टेक्निकल एरर जैसे एरर वन हो गई, एरर टू हो गई, जो कि मशीन में E R one, E R two, E R three इत्यादि रूप में आ जाती है। और मैनुअल एरर वो होती है जो कि हमारे जानकारी के अभाव में या कभी-कभी, अ, गलती से हम लोग उसको सही से समझ नहीं पाते और एरर आ जाती है। जैसे जो हमारा बीपी मशीन का कफ होता है उसको हम लोग ठीक से बांधते नहीं हैं, या हम लोग बैटरीज चेक नहीं करते हैं, इलेक्ट्रिक सप्लाई नहीं चेक करते हैं। जो हम कफ लगाते हैं बीपी मशीन में उस सॉकेट को हम लोग कभी-कभार ठीक से चेक नहीं कर पाते। तो इस तरीके की एरर जो होती हैं वो आती हैं मैनुअल एरर में। हम बात करते हैं अब टेक्निकल एरर्स की। तो सबसे पहली एरर जो इस मशीन में BP-14 Dr.MOREPEN में आ सकती है वो आती है आपकी ई आर वन। अब ई आर वन का मतलब ये होता है फ्रेंड्स कि सेंसर एबनॉर्मल प्रॉब्लम, कि जो इसका सेंसर है उसमें कुछ प्रॉब्लम है, सेंसर जो है वो ठीक नहीं है। तो इसका सॉल्यूशन यही है कि जिस भी डीलर से आपने ये मशीन ली है, ये मशीन आप उस डीलर को वापस करके आएँ और उनको बोलें कि वारंटी में है तो उसके लिए इसे प्रोसीड करें या इसको आप रिप्लेस करके दूसरी मशीन ले। नेक्स्ट एरर जो आ सकती है इसमें वो आती है ई आर टू। इसका मतलब होता है unable to calculate blood pressure या monitor is not detecting the pulse. जो पल्स रीडिंग है वो डिटेक्ट नहीं कर रहा है बीपी मॉनिटर, या रीडिंग ये नहीं ला पा रहा है। तो उस केस में भी यही करना है, जो भी डीलर है या डिस्ट्रीब्यूटर है, आपने जिससे ये बीपी मशीन ली है उसको रिटर्न करके एक फ्रेश और दूसरी बीपी मशीन आप उनसे ले सकते हैं।
नेक्स्ट एरर जो आती है वो आती है ई आर थ्री करके। इसका मतलब होता है एबनॉर्मल मेजरमेंट, मतलब जो रीडिंग आ रही है आपकी बहुत ज़्यादा हाई या बहुत ज़्यादा कम आ रही है, उसे हम लोग कहते हैं एबनॉर्मल मेजरमेंट। तो इसके लिए है कि जो आपने रीडिंग ली है एक बार उसको दोबारा या थ्री टाइम्स उसको लेके देखें थोड़े थोड़े अंतराल पे, और फिर भी अगर एबनॉर्मल रीडिंग आ रही है तो इसको आप रिप्लेसमेंट के लिए प्रोसेस में दे सकते हैं, क्योंकि ये इसमें टेक्निकल एरर है, इसमें हम और आप कुछ भी नहीं कर सकते। नेक्स्ट एरर जो आती है इसमें वो आती है ई आर फोर। अब E R four friends error तब आती है जब जो कफ होता है इसका, जो कि हम अपर आर्म पे बांधते हैं, वो बहुत ज़्यादा लूज़ होता है, जिसके कारण क्या होता है, जो एयर होती है जिसमें जैसे एयर इसमें पंप करते हैं तो वो एयर लीक कर जाती है और कफ प्रॉपरली इन्फ्लेट नहीं कर पाता due to leakage of air. इस केस में क्या करना है आपको, जो कफ है उसको देख लें कि वो प्रॉपरली बंधा हुआ हो, बहुत ज़्यादा टाइट ना हो, बहुत ज़्यादा लूज़ ना हो, और एयर अगर लीक कर रही है उसमें से तो कफ को रिप्लेस करके एक नया कफ यूज़ करें, तो ये एरर आप आसानी से अवॉइड कर सकते हैं। नेक्स्ट एरर जो आती है वो आती है E R five. E R five friends error तब आती है जब जो एयर ट्यूब होती है इसकी, उसमें कई ज़्यादा फोल्ड्स आ जाते हैं। Air tube is folded too much. जैसे एक कफ होता है, कफ से जो हमारी एयर ट्यूब निकलती है वो ये सही रहता है कि जो ट्यूब है वो बिल्कुल सीधी रहे और उसमें कोई भी इस तरह से जिगजैग मोड़ वगैरह ना आए। अगर उस टाइप से उसमें मोड़ आ रहे हैं तो होता क्या है, जो एयर है वो ट्रेवल नहीं कर पाती प्रॉपरली, या एयर जो है जो इन्फ्लेट करती है इसको वो प्रॉपर एयर इसको नहीं मिल पाती, तो इन्फ्लेशन इसमें पूरी तरीके से नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से रीडिंग आने में भी समस्या हो सकती है। तो इस एरर को दूर करने का तरीका यही है कि जो ट्यूब है आपकी वो आप चेक कर लें कि बिल्कुल सीधी हो, उसमें किसी प्रकार की कोई मोड़ वगैरह या सिलवट वगैरह ना पड़ी हो, तो ये एरर आप आसानी से अवॉइड कर सकते हैं। अगली एरर जो इसमें आ सकती है वो आती है ई आर सिक्स। अब ई आर सिक्स एरर का मतलब ये होता है कि जो सेंसर है वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस को ऑब्जर्व कर रहा है। Sensors is seeking too much of the fluctuation in the pressure while measuring the blood pressure. ये क्यों होता है? जैसे मान लीजिए आप बीपी ले रहे हैं और बीपी लेते टाइम आप मूव कर रहे हैं या आप बोल रहे हैं, तो उस चक्कर में क्या होता है, जो सेंसर होता है उसमें काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशंस आ जाती हैं, जिसकी वजह से प्रॉपर रीडिंग नहीं आ पाती और ये एरर जो है ई आर सिक्स ये आ जाती है। इसको दूर करने का यही तरीका है कि एकांत में बिल्कुल शांत होकर बैठें और कोशिश करें बॉडी मूवमेंट बिल्कुल ना के बराबर हो। बॉडी मूवमेंट अगर नहीं हो रहा है तो इस टाइप के एरर को आप बड़े आराम से अवॉइड कर सकते हैं। नेक्स्ट एरर जो आती है इसमें वो है ई आर सेवन। अब ई आर सेवन का मतलब ये होता है कि pressure problem in the BP machine, की जो बीपी मशीन है इसमें प्रेशर जनरेट करने में ही कोई प्रॉब्लम है तो इसमें आप कुछ नहीं कर सकते। इसके लिए सिंपल तरीका ये है, जो भी आपका डीलर है या डिस्ट्रीब्यूटर है उससे आप कांटेक्ट करें और इस मशीन के रिप्लेसमेंट के लिए आप जा सकते हैं। नेक्स्ट एरर और फाइनल एरर जो इसमें आ सकती है वो आती है ई आर एट। अब ई आर एट का मतलब ये होता है कि device is not properly demarcated या डिमार्केशन एरर। डिमार्केशन का मतलब होता है लिमिट्स ऑफ एनी इंस्ट्रूमेंट। जैसे इसकी जो लिमिट है लोअर लिमिट होगी, एक अपर लिमिट होगी कि इतना रेंज में बीपी तो ये आपको देंगे ही देंगे। तो जब भी डिमार्केशन में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो ई आर एट जो है वो आती है और इसे दूर करने का एक ही तरीका रहता है कि इस मशीन को आप वापस अपने डिस्ट्रीब्यूटर को दे दें तो ये मशीन रिप्लेस हो जाएगी, अन्यथा ई आर एट एरर आप इतनी आसानी से इसमें ठीक नहीं कर सकते। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा फ्रेंड्स। और अब नेक्स्ट वीडियो में इसी Dr.MOREPEN BP-14 machine में टाइम कैसे हम लोग सेट कर सकते हैं, डेट कैसे सेट करेंगे और मेमोरी जो होती है इसमें ए और बी उसको हम कैसे देख सकते हैं पुरानी रीडिंग्स को, इन सब के साथ आपकी सेवा में हाजिर हो जाऊंगा। पर तब तक थोड़ा सा इंतज़ार और बनाए रखिए अपना थोड़ा सा प्यार। धन्यवाद।